वेल्कम बैक फ्रेंट्स मैं हूँ प्रमोड और आप देख रहे हैं इलेक्टिकल क्लासिश यूट्यूब चैनल तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जूनियर इंजीनियर एक्जाम के बारे में जो की हमारा था हर्याना स्टाफ सेलेक्शन कमिशन की तरफ से हमारी भरतियां जो की काफी टाइम से रुकी हुई थी वह वाप इसे बहाल कर दी गई है इसमें सबसे पहले जो नियूज निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है जूनियर इंजीनियर के लिए जीहां जो आपने अभी जूनिय 2019 की जो पोश्ट है थी वहां के उनके जल्दी ही एक्जाम होने वाले हैं यहां पर बात की जाए सबसे पहले हैं बात करो जूनियर इंजिनियर सीविल की जो की एड़ोटाइजमेंट नमबर था 10 2019 इसकी कैटेगरी नमबर आप देख सकते हैं 1, 4, 5, 10, 11, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23, 24, 29, 32, 34, 34 कैटेगरी नमबर का एक्जाम है जो जल्दी होने वाल है इनकी एक्जाम की डेट है जो सीविल की दे दी गई है 31 अगस 2019 सेटरडे को होने वाल है इविनिंग शिफ्ट में आपका एक्जाम इसमें आपका एक्जाम रहेगा वो तीन बजे से लेगे सड़े चार बजे तक रहेगा रिपोर्टिंग टाइम आपका एक बजे है दो बजे के बाद में आपकी कोई भी जो है इंटरी यहां पे नहीं मानने होगी ठीक है एडमिट कार्ड आपके कुछ दिन पहले ही आपको यहां पे बता दिये जाएंगे एक अपते पहले आपके जो अफिचिल वेबसाइट से आप एडमिट कार डाउनलोड कर सकेंगे इसके बाद बात की जाए तो जूनियर इंजीर मेकैनिकल वालों की मेकैनिकल का जी एड़ोटाइजमेंट नंबर है वो 10-2019 था इसमें कैटेगरी नंबर 2-7-21-26-8-28 की बात की जाए तो इनका भी एक्जाम आ गया इनकी एक्जाम की बात की जाए एक नो-2-9 जो की संदे को पड़ता है पहले मेकैनिकल वालों का एक्जाम होगा उसके बाद मेकैनिकल वालों सबीर इनका इथ्याम में सोछा यहाना इनका इक्जाम नायका की जाएक इनका इंड़े जाक्षियोreiben नमबर 10-2019 था उसमें कैटिगरी की बात की जाए तो 3, 6, 9, 13, 15, 17, 19, 23, 31, 33 और 35 इस पे होना है इनका एक्जाम है 19-2019 का संड़े को जो बताया जा रहा है इविनिंग शिफ्ट में जो की है अपना 3 बजे से लेके इस आड़े 4 बजे तक होना है ठीक है इसके रीपोटिंग आपकी एक बजे होगी और 2 बजे के बाद में कोई रीपोर्टिंग नहीँ होगी आपको यहां पर बताया गया है आपका एक्जाम होता है और और पाकर पहल उखने होना है उसमें से जो आपके यहां पर रहने वाले हैं 10 marks जो कि आपको reservation के जो मिलते हैं जिनके कोई family में जो पर नहीं हो या वगरा वगरा जो होते हैं वो रहेंगे यहां पर उसके बाद अभी तक इसकी कोई तोटली officially notification नहीं है जब तक यह बताया जा रहा है यह official बताया जा रहा है जैसे इसके उपर कोई और नहीं notification आएगी किसी तरह से इसके उपर कोई फेक होने का यह official होने का जो भी मिलता है मेरे को वह आपको update कर दे जाओंगा लेकिन अभी यही notification निकल क्या रहा है कि exam date यहां से डिलीज कर दी गई है तो थैंक्यू गई माच अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक किजिए अपने दोस्तों में शेयर किजिए थैंक्यू गई माच